हेलो दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी चौंतीस इंच चेस्ट के blouse में डिज़ाइन। पोटली वाला डिज़ाइन बनाएंगे। बहुत ही सुंदर लगता है ये डिज़ाइन और इसे आप आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने अस्तर और blouse का कपड़ा डबल फोल्ड पे कट करके ले लिया है और इसकी जो तैयार लंबाई है वो तेरह इंच है। एक इंच प्लस करके चौदह इंच लिया है मैंने। और इसका जो शोल्डर है वो पाँच इंच लिया है। आर्म होल साढ़े पाँच इंच लिया है। चेस्ट इसका तैयार साढ़े आठ इंच है, यहाँ पे डेढ़ इंच प्लस करके लिया है। कमर इसका सात इंच है, यहाँ पे दो इंच प्लस करके लिया है। शोल्डर के साइड से ओपन गला दो इंच लिया है। गले की लंबाई दस इंच ली है। गले की चौड़ाई नीचे से ढाई इंच लिया है मैंने। और अभी हम गले का शेप दे देंगे। शेप दे दिया है मैंने गले का। blouse का कपड़ा हटा दूंगी और अस्तर के कपड़े पे गले को कट कर लूँगी। गला मैंने कट कर लिया है और अभी हम कैनवास पेपर पे पट्टे निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने डबल फोल्ड कैनवास पेपर ले लिया है और उसके ऊपर हम अपना जो गला कट करके लिए हैं अस्तर के कपड़े पे उसको अच्छे से यहाँ पे एक बराबर रखेंगे। अच्छे से एक बराबर रख करके हम पिन लगा करके ले लेंगे ताकि जो कपड़ा है हमारा वो इधर उधर ना हो, नहीं तो शेप हमारा बिगड़ जाएगा। और अभी हम यहाँ पे इस तरीके से निशान लगाते हुए गले का शेप दे देंगे कैनवास पेपर पे। ये मैंने निशान लगा करके ले लिया है और अभी हम पिन को निकाल करके अस्तर के कपड़े को हटा देंगे और यहाँ पे पिन को हम वापस लगा लेंगे और एक इंच चौड़ी पट्टी कट करके ले लूँगी मैं। यहाँ से भी हम एक कट लगा देंगे इस तरीके से और आगे वाला हिस्सा भी हम कट करके निकाल लेंगे। ये हमारी पट्टी कट करके रेडी है, ये देखिए। और अभी हम इसे अस्तर के कपड़े पे अटैच करेंगे। सिलाई लगाते हुए हम अस्तर के कपड़े पे पट्टी को अटैच कर लेंगे। अच्छे से शेप में सिलाई लगाएंगे।
और पूरी पट्टी को हम अस्तर के कपड़े में अटैच कर लेंगे। और अभी हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। आधा इंच छोड़ते हुए हम कट करेंगे। आधा इंच हमें मोड़ने के लिए चाहिए पट्टी के ऊपर और बाकी का एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लूँगी। तो इस तरीके से फोल्ड करते हुए पट्टी के ऊपर हम सिलाई लगा करके पूरी पट्टी तैयार कर लेंगे। पट्टी हमारी तैयार हो गई है और अभी जो बीच में एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको मैं कट कर लूँगी तरीके से। और ये हमारी पट्टी अभी रेडी है और अब हम blouse के कपड़े में अस्तर को अटैच करेंगे। यहाँ पे सीधा सीधा मैंने अस्तर को रख करके blouse के कपड़े में पिन लगा करके ले लिया है और गले के साइड से सिलाई लगाते हुए हम अस्तर को अटैच कर लेंगे। अच्छे से एक बराबर करते जाएंगे हाथ से और सिलाई लगाते जाएंगे। मैंने यहाँ पे अस्तर को सीधा सीधा अटैच किया है, इसको हमें पलटना नहीं है क्योंकि मैं यहाँ पे कमर पे भी पट्टी लगाऊंगी और गले पे भी पट्टी लगाऊंगी। तो इसको मैं सीधा सीधा ही सिलाई लगा करके अटैच करूँगी। अच्छे से हाथ से प्रेस करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। मैंने अस्तर को अटैच कर लिया है और अभी हम जो यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा है वो सब हमें कट कर लेना है। यहाँ साइड में भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी कट कर लूँगी। सब अच्छे से कट करके एक बराबर करके ले लूँगी। उसके बाद हम डिज़ाइन बनाएंगे। और अभी हम डिज़ाइन बनाने के लिए पोटली वाला डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने चौकोन कपड़ा कट करके लिया है गोल्डन कलर का, डेढ़ इंच लंबा और डेढ़ इंच चौकोन कपड़ा मैंने कट करके लिया है। और अभी हम यहाँ पे इसी कपड़े से बारीक बारीक टुकड़े कट करके ले लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बारीक बारीक कट करके ले लेंगे और उसके अंदर हम भर करके पोटली बनाएंगे। तो इस तरीके से हम अपना चौकोन वाला कपड़ा लेंगे और उसके अंदर थोड़ा सा हम इसको भरेंगे और इस तरीके से पोटली बनाते हुए हम इसे अच्छे से पोटली का शेप देते हुए इस तरीके से बना लेंगे। और यहाँ पे मैंने सुई धागा लिया है और इससे हम इस तरीके से तीन से चार टाँके लगाते हुए अच्छे से पोटली बना करके तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने एक बना लिया है, इसी तरीके से दूसरा वाला भी बना लूँगी। इसमें भी हम थोड़ा सा भरेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, नहीं तो बहुत मोटा मोटा बन जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा भरेंगे और उसको पोटली जैसा शेप दे करके हम इस तरीके से बना करके ले लेंगे हाथ से। तो इसे हम हाथ से भी बना सकते हैं और मशीन से भी बना सकते हैं। तो मैंने अभी दो तीन हाथ से बना के दिखाया है और इसी तरीके से हम हाथ हाथ से इस तरीके से भर करके मशीन से भी सिलाई लगा करके ले सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मशीन में भी सिलाई लगा करके इसी तरीके से पोटली बनाएंगे और मशीन से सिलाई लगा करके ले लेंगे। तो मैं इसी तरीके से बाकी का भी बना लूँगी और जल्दी हो जाएगा। ये देखिए मैंने बना लिया है और इसको हम कट करके अलग कर लेंगे। तो आप चाहिए तो हाथ से भी बना सकते हैं, नहीं तो आप मशीन से भी बना सकते हैं। और अभी हम गले के ऊपर इसको इस तरीके से जो हमारा गला है उसके कॉर्नर पे हम सिलाई लगाते हुए इसको अटैच करेंगे। तो जो हमने पोटली बनाया है उसके ऊपर जो हमने सिलाई लगाई है, सेम सिलाई के ऊपर ही हमें सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूर पे हम इसे सिलाई लगा करके अटैच कर लेंगे। बराबर दूरी पे हमें इसे लगाना है, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। चाहिए तो आप पहले निशान लगा करके ले लीजिए नाप करके, उसके बाद आप इसे सिलाई लगा करके अटैच कीजिए। तो इस तरीके से अच्छे से एक बराबर की दूरी पे रखते हुए हम सिलाई लगाते हुए इसे अटैच कर लेंगे। और इसी तरीके से पूरे गले में हमें अटैच करना है। देखिए यहाँ से हम घुमा देंगे और दूसरे साइड में भी इसी तरीके से बराबर की दूरी पे रखते हुए सिलाई लगाते हुए हम इसे अटैच कर लेंगे। पूरे गले में मैंने अभी अटैच करके ले लिया है। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है हमारे गले के बाहर है जो एक्स्ट्रा कपड़ा, उसे हमें कट कर लेना है। अच्छे से कट करके एक बराबर कर लेंगे। और अभी हम इसके ऊपर पट्टी लगाएंगे। तो इस तरीके से रखेंगे अच्छे से एक बराबर और पट्टी को हम दोनों साइड से एक बराबर रखते हुए पिन लगा करके ले लेंगे।
एक इस साइड में पिन लगा लेंगे और दूसरे साइड में भी अच्छे से एक बराबर रखेंगे और दूसरे साइड में भी एक पिन लगा करके ले लेंगे। और नीचे के साइड में भी अच्छे से एक बराबर करेंगे और नीचे भी एक पिन लगा करके हम ले लेंगे यहाँ पे। और अभी हम सिलाई लगाते हुए पट्टी को अटैच करेंगे। जहाँ हमने नीचे पोटली के ऊपर सिलाई लगाई है, उसी के ऊपर हमें पट्टी के ऊपर भी उसी तरीके से सिलाई लगाना है। दोनों सिलाई हमारी एक बराबर आनी चाहिए। इस तरीके से अच्छे से करते हुए हम पूरी पट्टी को अटैच कर लेंगे। अच्छे से देखते जाना है हमें नीचे के साइड में हमारा अच्छे से अटैच हो रहा है कि नहीं। तो ये देखिए, हमारा पूरा जो डिज़ाइन है वो अच्छे से अटैच हो गया है। हम चेक कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूर पे कट लगा देंगे। जहाँ पे हमने पोटली वाला डिज़ाइन लगाया है उसके बीच बीच में हमें कट लगा लेना है उसके साइड में। और अभी हम पट्टी को अंदर के साइड में पलट देंगे। तो ये देखिए हमारा जो हमने डिज़ाइन लगाया है पोटली वाला वो अच्छे से हमारा बाहर आ जाएगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। ये देखिए इस तरीके से हम पट्टी को अंदर पलटेंगे और गले के ऊपर एक सिलाई हम लगा करके ले लेंगे ताकि अच्छे से गला हमारा बैठ जाए। और यहाँ पे हमें अच्छे से फिनिशिंग के साथ में सिलाई लगानी है। अच्छे से हाथ से एक बराबर करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए हमारा गला बन करके तैयार है, तो देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं टक्स लगा लूँगी अभी, दूस-, दूसरे साइड में भी टक्स लगा लूँगी। ये मैंने टक्स लगा करके ले लिया है और अभी मैं यहाँ पे कमर पे पट्टी लगा लूँगी। सीधी सिलाई लगाते हुए पट्टी को अटैच करके ले लेना है और पट्टी को इस तरीके से पलट देंगे और उसके ऊपर कॉर्नर पे हम एक सिलाई और लगाएंगे ताकि पट्टी हमारी अच्छे से बैठ जाए। और पट्टी के दूसरे साइड में भी पाव इंच फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेंगे और पट्टी को भी पूरा फोल्ड करके ऊपर से एक बड़ी वाली सिलाई लगा लूँगी मैं। इसको हम बाद में निकाल करके हेमिंग भी कर सकते हैं, तुरपाई जो बोलते हैं। तो ये हमारा पट्टी वगैरह लगा करके हो गया है और अभी हम लेस लगाएंगे। तो आप चाहिए तो इसको इस तरीके से भी रख सकते हैं, बिना लेस के भी पट्टी में हेमिंग करके ले सकते हैं, और नहीं तो इस तरीके से थोड़ा सा हैवी लुक देने के लिए यहाँ पे लेस लगा सकते हैं। तो थोड़ा सा पाइपिंग जैसा छोड़ते हुए मैंने लेस को लगाया है यहाँ पे।
तो उससे बहुत ही सुंदर लुक आएगा इसका। थोड़ा थोड़ा पाइपिंग जैसा छोड़ते हुए लेस को अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से सीधी सिलाई लगाते हुए फिनिशिंग के साथ में हम लेस को लगा लेंगे। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लेस है उसको मैं कट कर दूँगी और यहाँ से घुमा करके लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लूँगी। इससे हमारा लेस है वो अच्छे से बैठ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर पाइपिंग जैसा भी लुक आ रहा है इसमें लेस के आगे। और अभी हम कमर पे भी लेस को अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा पाइपिंग जैसा छोड़ते हुए ही लेस को अटैच करूँगी। उससे देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। जैसे हमने गले पे थोड़ा सा छोड़ते हुए लगाया है लेस को, वैसे ही कमर पे भी लगा लेंगे। और यहाँ से घुमा करके हम लेस के दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है वो बन कर के रेडी है। कितना सिंपल है और बहुत ही सुंदर है ये डिज़ाइन। आप बना करके देखिए, आपको बहुत ही सुंदर लगेगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसान है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये डिज़ाइन बना लेंगे। अगर आप रोज़ पहनने के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें चाहिए तो लेस नहीं लगाएं और चाहिए तो आप लेस भी लगा सकते हैं। तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन हमारा बन करके एकदम तैयार है, आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। आगे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब।